जितने भी शेख मौलाना इस्लामिक कंट्रियां हैं, कुरान उठा के अपने घर से हटा दें।
अच्छा पंडित जी पवित्र कुरान रखते हैं अपने पास?
उनको कुरान रखने का अधिकार अपने पास नहीं है।
किनको नहीं है?
ये इस्लामिक कंट्रियों को कुरान रखने का अधिकार नहीं है।
क्यों पंडित जी?
जब ये अपने उम्मत को नहीं बचा पा रहे, Masjid al-Aqsa नहीं बचा पा रहे हैं, तो एक को क्या जरूरत है कुरान रखने?
हम्म।
मुसलमान हैं ये कोई इस्लामिक कंट्री में हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे।
हम्म। हम्म। हाँ।
अरे बेशर्मो दलालो, छुट कभी तो बाहर निकलो।
हम्म।
हम माला लेके सऊदी आए, कतर जाए, माला पहनाए शेखों को इस तरह की, तब वो निकलेंगे घरों से।
हम्म। हम्म।
अगर america पहुंच सकता है इजराइल, तो इस्लामिक कंट्रियों के सारे राष्ट्र तक क्यों नहीं पहुंच सकते filistin? कुछ ने रोका है? बाल योगी महाराज किसी पार्टी का दलाल नहीं है।
हम्म।
गलत कोई भी करेगा लपेट देगा बाल योगी। यहाँ के मुसलमान कहते हैं बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो। अरे तुम क्या कर रहे हो?
हम्म।
मान लो भी हम मर जाए तब, हमें गोली मार दी जाए तब, कब फिर कौन सा बाल योगी लेके आओगे? ये हमारे पास हमारा पासपोर्ट है।
हम्म।
अगर कोई चाहता है कि इस्लामिक कंट्री में जाके मैं इस तरह के बयानात और इस तरह के शांति के पैगाम दूं, तो कोई मुझे भेज सकता है।
हम्म।
ये मेरा पासपोर्ट है भाई, मुझे भेज भर दो।
अच्छा।
खाना पीना सब ऊपर वाले के हाथ में है। मैं पाँच दस दिन भूखा ही रह लूँगा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जो नबी का पैगाम था ना कि पड़ोसी भूखा रहे तो आप खाना नहीं खा सकते, वो आज झूठा होता नजर आ रहा है।
जी जी बिल्कुल। हम्म।
शायद उस, उस लाइन, उस हदीस को लोग भूल गए। सच में बहुत बहुत दुख हुआ। कितने बच्चे हमने देखे मासूम ऐसे गोदों में लिए हुए, एक भी इस्लामिक कंट्री का दिल ना पसीजा। दुख हुआ, बहुत दुख हुआ। जितने पैसे वाली कंट्रियां हैं ना, उनका सब कुछ, उनका सब कुछ एक तरफ और filistin की एक मासूम बच्चे शहीद की ज़िंदगी एक तरफ।
हम्म।
इसके तले आ जाओ, मैं इसका वास्ता देता हूँ पूरी इस्लामिक कंट्रियों को, कुरान का वास्ता देता
कुरान का वास्ता देते हैं, जो सबसे बड़ी किताब है। नमस्कार, मैं जफर सिद्दीकी, आप देख रहे हैं पीआरबी। जिस तरीके से इजराइल गाजा फलस्तीन की जंग रुकने का नाम नहीं ले रही है, युद्ध हर दिन बढ़ता जा रहा है। आज इजराइल पर जिस तरीके से लगातार लोग दबाव बना रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो america है, यानी कि उसका जो राइट हैंड है, america ने आज ये कहा है जो हम हथियार यूक्रेन को दे रहे थे वो तमाम हथियार हम यूक्रेन का होल्ड करके अब सीधा इजराइल को देंगे। यानी कि america कहीं ना कहीं जो है वो आग में पेट्रोल डालने का काम कर रहा है। पूरे मुद्दे पर मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है पंडित विजय शर्मा, बाल योगी हैं, जो लगातार तमाम मुद्दों पर आवाज़ उठाते हैं और लगातार बयान देते रहते हैं। पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है। कैसे देख रहे हैं america के इस बयान को?
हूँ। america तो व्यापारी देश है, व्यापार करना चाहता है।
हम्म।
उसने india से भी बहुत व्यापार खेला, पाकिस्तान और भारत के नाम पे उसने india से भी बहुत व्यापार खेला, taliban खड़े करने वाला।
हम्म। हम्म।
याद करिए, ये वही america है, एफ सेवेंटीन दे सकता है पाकिस्तान को, लेकिन india को नहीं दे सकता था।
हम्म।
ये वही america है।
जी।
ये मेरा भी सगा नहीं है, ये आपका भी सगा नहीं है।
हाँ। हम्म।
ये वही america है ना जो गुड taliban का समर्थन करता था, जब india का था taliban आतंकवादी है।
जी। हम्म।
ये वही america है ना।
हम्म।
पर किसी एक नेता के आने से कोई देश बढ़िया हो जाएगा ये हम नहीं मान लेंगे, क्योंकि हम अंधभक्त और गोबर भक्त नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
कौन से भक्त हैं?
हम महाकाल के भक्त हैं, इंसानियत के भक्त हैं, किसी व्यक्ति की गुलामी नहीं करते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि आज हमने तो india में विरोध किया, हमारे ये संतों की आवाज पहुंची, बहुत से नमूने पागल दीवाने इजराइल जा रहे थे, india ने हमारे कहने पे मदद भेज दी।
हम्म। हम्म। खून से खत लिख रहे थे लोग।
अरे वो थूक से भी लिखते तो कोई काम ना बनता,
अच्छा।
वो थूक से भी लिखते तो कोई काम ना बनता, क्योंकि उनकी औकात india की सरकार भी जानती है और विश्व के मुसलमान भी जानते हैं कि उन्होंने मुसलमान को हिंदू बनाया और वही मुसलमान थूक के चला गया उसी इंसान के ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस, उस बेशर्मों का नाम हम नहीं लेंगे, इनका नाम लेने से ये फेमस होते हैं, दलाली करते हैं कि देखो ये मेरे बारे में बोल रहा है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हम तुम्हारे दलालों का नाम लेना पसंद नहीं करते हैं।
हम्म।
पर जो जा रहे थे वो filistin मदद गई है।
india ने मदद भेजी है। हम्म।
और आज देखिए दानिश अली मणिशंकर अय्यर भारत के नेता भी filistin के एम्बेसी पहुंच गए।
जी। हम्म।
मेरा एक लेटर एम filistin एम्बेसी का आपके चैनल में वायरल हुआ।
हम्म। जी।
अब आज जनता को मजबूर कर दिया, क्योंकि हमारे जुबान में सच्चाई की ताकत है, सत्य की ताकत है।
हम्म। हम्म। पंडित जी, लेकिन लगातार इस्लामी मुल्क, एक मिनट, एक मिनट, समय सवाल ले लीजिए।
आज
लगातार इस्लामी मुल्क जो भी है, 57 कंट्री है, वो लगातार ये कह रही है कि हम आगे बढ़ेंगे, हम फ़लस्तीन का साथ देंगे, लेकिन आखिर 15 दिन से फ़लस्तीन में छोटे-छोटे मासूम बच्चों की मौतें हो रही है। क्या हुआ, क्यों खामोश है, क्या कहेंगे इस पे?
ये, ये आप देख रहे हैं, अपने कैमरामैन से कहिए इसे दिखाए।
जी। जी।
अब पूरी इस्लामिक कंट्री कसम खाए, जब तक मक्का मदीना का द्वार नहीं पड़ा था तुम नमाज किस तरफ पढ़ते थे मुंह करके।
हम्म। जी, Masjid Al-Aqsa की तरफ। हम्म।
जितने भी इस्लामिक कंट्री हैं,
हम्म।
मैं आपको बता दूं, बहुत बड़ी बात मैं नहीं बोलूंगा, मैं लगातार इस मुद्दे पे एक्टिव रहा।
हम्म। जी। हम्म।
जब उन बच्चों की मौत मैंने देखी और मैंने जनता तक वो बात पहुंचानी चाहिए, तो जनता ने उस बात को समझा, लोगों ने उस बात को समझा और लोगों ने इसका रिएक्शन दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
रोने, मैं रो रहा था उस वीडियो पे, आप देख सकते होंगे, मैं उस वीडियो पे रो रहा था इन बच्चों की लाशों पर।
हम्म। जी।
आंसू ही बता दिए होंगे आपको, मैं क्या बोलूं। मैंने एक जंग का नाम सुना था, मैदान करबला, जहां पानी के लिए नन्हे असगर, अली असगर को मारा गया था, तीर गले, अली थे असगर थे।
जी।
और ये उन बच्चे हैं। आवाज, और मैं कुरान रखता हूं इस मंदिर पर, लेकिन आज एक ऐलान करता हूं, जितने भी शेख मौलाना इस्लामिक कंट्रियां हैं, कुरान उठा के अपने घर से हटा दें।
हम्म। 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 अच्छा।
पंडित जी पवित्र कुरान रखते हैं अपने पास, किनको नहीं है?
उनको कुरान रखने का अधिकार अपने पास नहीं है। ये इस्लामिक कंट्रियों को कुरान रखने का अधिकार नहीं है।
क्यों पंडित जी?
जब ये अपने उम्मत को नहीं बचा पा रहे, Masjid al Aqsa नहीं बचा पा रहे हैं, तो एक को क्या जरूरत है कुरान रखने?
हम्म
मुसलमान हैं ये कोई इस्लामिक कंट्री में हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे।
हम्म हम्म हाँ।
अरे बेशर्मो दलालो, छुट कभी तो बाहर निकलो।
हम्म हम्म
कितना सऊदी में नाच गाना हो गया है कि आदमी नहीं है। आज सऊदी में नाच गाना हो रहा है क्या भाई? तभी तो नहीं निकल रहे हो, बताओ क्यों?
अच्छा, नाच गाना हो रहा है सऊदी में।
नबी की उम्मतें हैं वहां पे।
हाँ
आप बताइए, कतर हो, Lebanon हो, इराक हो, ईरान हो, टर्की हो, ये सब सो रहे हैं?
पंडित जी लगातार बयान आ रहे हैं muslim कंट्रियों से, वो उनके साथ हैं, कैसी बात कर रहे हैं आप?
कोई साथ नहीं है, कोई साथ नहीं है,
आप क्यों भावुक हो रहे हैं पंडित जी?
क्योंकि मैंने उन बच्चों की लाशें देखी हैं। हमने इस दुनिया में लाशों को ढेर में इंटरव्यू देखा, वो छोटे छोटे मासूम बच्चे जो अस्पताल में थे, लेकिन ये इस्लामिक कंट्रियों का दिल नहीं पसीजा। हमने अपने आंसुओं से अपनी सरकार को झुका दिया।
हम्म
हमारे प्रधानमंत्री ने दी filistin को मदद। हमारे प्रधानमंत्री माना कि filistin इस वक्त जो है पीड़ित है,
हम्म
लेकिन क्या ये आंसू इस्लामिक कंट्री नहीं पहुंच पाए?
हम्म
क्या ये दर्द इस्लामिक कंट्री नहीं पहुंच पाया? हम माला लेके सऊदी आए, कतर जाए, माला पहनाए शेखों को इस तरह की, तब वो निकलेंगे घरों से।
हम्म हम्म
हम लानत भेजते हैं। अब आप ये जो लोग कह रहे हैं कि जब हमारी बारी आएगी तो हम देखेंगे, तुमको ये मौका देंगे ही नहीं अल्लाह पाक।
हम्म अच्छा,
तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम जंग में शहीद हो सको फिलिस्तीनियों की तरह। तुम्हारे पर ये, तुमको तो अल्लाह अजाब ही दे के खत्म करेंगे। इन ये ये इनको खत्म ही कर देंगे।
इस्लामी कंट्री को ललकार रहे हैं आप। अच्छा
आज नम, सऊदी, सऊदी में है ना मक्का, मक्का जाओ सऊदी, सऊदी के लोग कितना आगे आए हैं फिलिस्तीनियों के लिए, बयान दे रहे हो, पैसे दे रहे हो, और कतर ने 20 मिलियन डॉलर भेजा है।
जी जी जी
भीख की जरूरत नहीं है भाई, जाने की जरूरत है।
हम्म
अरे मेरे पास तो नहीं है कुछ,
हम्म
मेरे पास नहीं है कुछ, तब भी हम जज्बा रखते हैं लड़ने का।
हम्म
तुम्हारे पास तो इतनी बड़ी बड़ी ताकत है, इतना पेट्रोल है, इतना क्यों नहीं रोक देते हो? क्या अगर पूरी इस्लामिक कंट्री एक दिन आज कह दे कि 2 घंटे के अंदर बंद नहीं हुआ तो हम सब आ रहे हैं, है औकात किसी की?
हम्म
या पूरे जितने भी इस्लामिक कंट्रियों के राजनेता वहां पहुंच, जब मजाल है filistin की इजराइल बम गिरा देगा। अगर america पहुंच सकता है इजराइल, तो इस्लामिक कंट्रियों के सारे राष्ट्र तक क्यों नहीं पहुंच सकते filistin? कुछ नहीं रोका है।
क्या मतलब इसकी वजह क्या है? क्यों मतलब Masjid al Aqsa को देखकर लोगों का दिल नहीं पसीज रहा है, बच्चों की लाशों को देखकर दिल नहीं पसीज रहा है। कब मतलब कब अकल आएगी, कब इनका ये जागेंगे, या अपने वक्त का इंतजार कर रहे हैं सब?
मैं बता, इन पे वो वक्त आएगा ही नहीं। मैं जो तकलीफ से गुजरा हूँ, आज 6-7 दिन पर मेरी तबीयत खराब हो गई, एडमिट होने की नौबत तक मैं था।
अच्छा जी हम्म जी
मुझे नहीं बर्दाश्त हुआ भाई इन लाशों के बीच का इंटरव्यू। हमने अपने यहाँ पे मणिपुर देखा, और भी जगह के लोग देख रहे हैं, लेकिन आज जो हो रहा है पूरे विश्व में वो गलत है।
हम्म। हम्म।
आज कोई भी आदमी, एक लड़का मालूम है उसकी बहन की डेथ हो गई थी,
जी। हम्म।
वो कह रहा कहाँ हो अरब वालों, हम मर रहे हैं, कहाँ हो,
हम्म। जी।
आओ। और वो कह रहा था कि क्या कोई ना अरब में नहीं बचा है, क्या कोई अरब ये नहीं बचा है, उम्मतें खत्म हो गई नबी की, क्या खाली filistin में ही उम्मत है, क्या खाली filistin वाले ही मुसलमान हैं?
हम्म। मतलब जिन पर जुल्म हो रहा है उनकी चीखें सुनाई नहीं दे रही है उनको।
मैं क्या बताऊं, मुझे शर्म आती है कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष इमरान प्रतापगढ़ी का भी एक भी खुलकर बयान नहीं आया है filistin पर,
हम्म। हाँ, माइनॉरिटी के अध्यक्ष हैं जबकि। जी।
जबकि माइनॉरिटी अध्यक्ष है। एक बयान खुलकर अगर आया हो filistin के मसले पर तो मुझे बता दे, पूरी कांग्रेस बताए।
हम्म। जी।
मैं किसी का दलाल नहीं हूं, बाल योगी महाराज किसी पार्टी का दलाल नहीं है।
हाँ। हम्म।
गलत कोई भी करेगा लपेट देगा। बाल योगी
हम्म।
मणिशंकर अय्यर की जगह इमरान प्रतापगढ़ी को जाना चाहिए था।
जी।
राजस्थान हो कहीं भी हो, वहां filistin के मुद्दे पे लोगों से आंसू बहाने चाहिए थे, उनको तैयार करना चाहिए था।
हम्म।
काहे का माइनॉरिटी, काहे का अध्यक्ष?
बाल योगी पंडित के आंख में आंसू आ सकते हैं, इनका दिल क्यों नहीं पसीज रहा है?
मुसलमान कहाँ है ये लोग?
अच्छा, मुसलमान नहीं है ये, ये है वजह।
ईमान ही नहीं है। जब ईमान नहीं होगा ना, ईमान ही नहीं है तो मुसलमान कहाँ के? <laughs> कहाँ के मुसलमान?
जी।
वो, वो, वो नियम खत्म हो गया, अब तो शेख शेख हो गया ना।
हम्म।
अब थोड़ी ना कि शेख और, और गरीब आदमी के साथ नमाज पढ़ सकते। अब शेख साहब शेख साहब हो गए, तभी तो नहीं आ रहे हैं।
अच्छा।
बेशर्मो, तुम Islam के उम्मती बनते हो, अल्लाह के उम्मती बनते हो, शर्म नहीं आ रही है?
हम्म।
इसी तरह हॉलैंड में और पोलैंड में कुरान जलाई गई, एक इस्लामिक कंट्री नहीं बोला।
हम्म।
पंडित बोला था, ढाई मिलियन वीडियो गई, लोगों ने देखा, सराहा।
हम्म।
यहाँ के मुसलमान कहते हैं बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो। अरे तुम क्या कर रहे हो?
हम्म।
मान लो भी हम मर जाए तब, हमें गोली मार दी जाए तब, कब फिर कौन सा बाल योगी लेके आओगे?
हम्म।
कौन तुम्हें चिल्लाएगा? कौन तुम्हें जगाएगा? हमने तो अपनी गवर्नमेंट को जगाया ना, हमारी गवर्नमेंट में मदद भेजी ना, भेजी ना मदद।
जी बिल्कुल। बिल्कुल।
माना filistin विक्टिम है,
हम्म। जी।
माना ना कि इजराइल विक्टिम है, माना कि इजराइल बहुत पीड़ित है, इजराइल के साथ दिया उसने, हमने अपनी सही सच्चाई रखी, इस्लामिक तौर पर, देश के तौर पे हमने सच्चाई रखी, हमारी बात एक्सेप्ट की गई।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अनभक्तों को गोबर खाना पड़ा, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन पंडित जी, अ, लगातार आप जो है अपना स्टेटमेंट दे रहे हैं, लगातार आप इसमें दर्द में शरीक हैं। पहले भी आप हमारे चैनल पर जो है आपकी आंखों से आंसू बहे और आज भी, लेकिन, अ, आखिर क्या होगा? लगातार 15-17 दिन बीत चुके हैं।
मैं कल नवरात्रि का हवन किया, कन्या पूजन किया, कन्याओं को भोजन कराया, और माता रानी से एक ही चीज़ मांगा, माता रानी कोई मणिपुर हमारी बेटी ना पैदा हो अभी, मणिपुर में किसी बेटी को पैदा ही मत करो अभी।
हम्म। हम्म। जी।
मैंने माता रानी से ये चीज़ मांगी है।
जी।
क्या मांगा हिंदुओं ने वो मैं नहीं जानता।
हम्म।
मैंने मांगा किसी बेटी को मणिपुर पैदा मत करना, किसी किसी गरीब के घर में बेटी पैदा मत करना।
फ़लस्तीन के लिए भी दुआ करी आपने। हम्म।
और filistin, filistin के लिए दुआ करने की जरूरत नहीं, filistin में अपने आप में ही एक दुआ बहुत है।
जी।
वो जो अड़तालीस, जो उन्नीस सौ अड़तालीस लड़ाई लड़ रहा है, उसके लिए दुआ की जरूरत करनी पड़ेगी हम लोगों को।
हम्म।
उसका अगर एक मासूम बच्चा मरता है तो पूरा विश्व रोता है।
हम्म।
और अल्लाह ने भी एक बात कही है कि अगर कोई बेबस आदमी भूखा प्यासा कहीं बैठा हो तो उसको देखकर मुझे बहुत दुख होता है।
जी।
और मेरे जहन में एक ही बात आती है, कोई आदमी बस उसे खुश कर दे, कुछ खिला के दे के उसे उसके घर में हंसी ले आए, मैं उसे इस उम्मत से लेकर आखिरी उम्मत तक उसके हर पापों से उसको मुक्त कर दूंगा।
हम्म। हम्म।
ये अल्लाह का बयान है और यही हमारे श्री कृष्ण का बयान है।
लेकिन अल्लाह के बयान पर इस्लामी कंट्रियां खामोश।
पढ़े नहीं होंगे ना मौलाना आजकल जो है, हमारे आजकल के मौलाना सुरमा ज़्यादा लगाने लगे हैं, अब पान खाने लगे हैं, इसलिए तासीर ख़त्म हो गई है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
क्योंकि उनको हथिया चाहिए तुरंत, हाँ मैं इतना आ रहा हूँ, दस लाख रुपए दे दीजिएगा एक बयान का, तो तासीर ही ख़त्म है जुबान की।
अच्छा। लेकिन पंडित जी जिस तरीके जी जी।
आप बताइए, ताबूते सकीने का जिक्र इस बाल योगी महाराज ने india में पहली बार किया है। आज तक मुसलमान ने भी नहीं किया ताबूत सकीना।
जी सही कह रहे हैं आप। हम्म।
उसे पता ही नहीं था कि ताबूत सकीना भी इजराइल का एक मकसद है इस filistin.
हम्म।
उनको ये भी नहीं पता था कि वो सोच रहा है कि वो कब्जा कर रहा है फिर नहीं, वो Masjid Al-Aqsa शहीद कर रहा है।
हम्म। हम्म। थर्ड टेम्पल बनाने की उनकी तैयारी है वहां पर।
उसकी हल्के सुलेमानी, मुसलमान को तो पता ही नहीं था कि ताबूत सकीना भी कोई चीज़ होती है, ये मुसलमानों को नहीं पता था।
जी। हम्म। हम्म।
तो आप सोच लो मुसलमान कितना पीछे है।
जी, इसीलिए दर्द नहीं हो रहा है मुसलमान को।
दर्द क्या होगा जब इंसान, मैं आपको एक बात बता दूं कि जब इंसान अपने धर्म से दूर हो जाता है, ये सनातनी अपने धर्म से दूर हो गए हैं तो वो हिंसक हो गए हैं, लड़ने मारने काटने को हो गए हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
मुसलमान दूर हुए हो तो भी मारने काटने के लिए तैयार रहते हैं।
हम्म।
जब तक आप अपने धर्म से जुड़ोगे नहीं, उसकी प्यारी बातें आपके दिमाग में जाएगी नहीं, कोई भी आदमी अपने धर्म पे चल के तलवार उठाएगा ही नहीं, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, कोई भी धर्म।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन ना मौलाना ढंग के हैं, ना पंडित ढंग के हैं। आवाज आज तो स्कूल को बच, स्कूल में बच्चों को जय श्री राम बोलने पे निकाल दिया जा रहा है, अल्लाह अकबर बोलने पे निकाल दिया जा रहा है।
जी। हम्म।
एक निशांत एक बच्चा है, वो सेवन्थ क्लास का है, उसको निकाल दिया गया, उसके सीनियर को वो कर दिया गया।
जी।
ये कैसी नफरत है भाई?
हम्म।
लेकिन स्कूल का, कॉलेज का एक नियम होता है, हम भी पढ़े थे।
जी।
बड़े असेंबली में आप जय श्री राम अल्लाह अकबर नहीं कर सकते, वो विद्यालय है, वहाँ के भी कुछ रूल और रेगुलेशन है।
जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल।
मंदिर मस्जिद नहीं है, उसके लिए मंदिर मस्जिद खुला है।
हम्म। हम्म।
हर चीज़ हर डायरेक्शन इस तरह लिया जाए जो आज के समुदाय, देखिए उस बच्चे को निकाला गया, सारे हिंदू बच्चों में एक बात आ गई कि राम बोलने पे निकाल दिया जाएगा।
हम्म। जी।
अब सभी बच्चे स्कूल में कुछ करें ना करें राम जी बोलेंगे, बिल्कुल बोले, राम राम बोले, जय श्री राम बोले, पर वो एक स्कूल है, वहाँ पे आप ही नहीं हो, वहाँ पे सभी समुदाय के बच्चे हैं।
हम्म।
ये मुसलमान के अपने बच्चों को समझाना चाहिए, हिंदू को अपने बच्चों को समझाना चाहिए, सिख को समझाना चाहिए ना। धर्म तो आप वहाँ जाने ही नहीं, धर्म के लिए तो आपका मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा है।
हम्म।
आप वहाँ पढ़ने के लिए गए थे,
बिल्कुल।
आप वहाँ लिखने गए, पढ़ने लिखने गए, आप वहाँ से डॉक्टर इंजीनियर बनेंगे, जिससे आप कई लोगों का काम करेंगे ना, उसमें कोई हिंदू होगा ना मुसलमान होगा।
हम्म।
कोरोना में जो डॉक्टर काम किए थे वो हिंदू मुसलमान दे के काम नहीं किए थे।
हम्म।
हमने ऑक्सीजन पहुंचाई तो हमने हिंदू मुसलमान नहीं देखा था।
हम्म।
जैसे आज filistin में, filistin को जितने लोग समझ, खाली मुसलमान ही समर्थन कर रहा है, इस्लामिक कंट्री सभी कर रहे हैं, हमने भी कर दिया।
नहीं, सभी लोग कर रहे हैं, भारत के लोग समर्थन कर रहे हैं बड़े। जी।
तो इसी प्रकार से मैं आपको बता रहा हूं, आज ना इस्लामिक कंट्रियों के पास कुछ है, और मैं कह रहा हूं अगर हिम्मत है, दम है, ताकत है आपके पास, तो इसके तले आ जाओ, मैं इसका वास्ता देता हूं पूरी इस्लामिक कंट्रियों को, कुरान का वास्ता देता
हम्म। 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 कुरान का वास्ता देते हैं, जो सबसे बड़ी किताब है।
हूं। इससे ज़्यादा मैं, मेरे पास अब कुछ नहीं है।
हम्म।
अब अगर वो नहीं कुछ कर पा रहे हैं, जो मुसलमान चाहते हो कि इस्लामिक कंट्रियां बोली, अगर वो चाहें तो मैं इस्लामिक हर इस्लामिक कंट्री घूमने को तैयार हूँ, वहाँ के शेखों से बात करने को तैयार हूँ, और उनसे इस बारे में कहूँगा कि वो filistin मदद करे।
हम्म। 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 हम्म।
अगर कोई मुझे भेजना चाहे india से बतौर, तो मैं जाने को तैयार हूँ।
हम्म। अच्छा, तैयार हैं आप?
मेरे पास मेरा पासपोर्ट भी है, अगर ये कहिए तो मैं दिखा दूँ।
हम्म।
ये मेरा पास
अच्छा, पासपोर्ट मतलब पंडित जी का जो है वो पासपोर्ट भी रेडी है।
मेरा ये हमारे पास हमारा पासपोर्ट है।
हम्म।
अगर कोई चाहता है कि इस्लामिक कंट्री में जाके मैं इस तरह के बयानात और इस तरह के शांति के पैगाम दूं, तो कोई मुझे भेज सकता है।
हम्म।
ये मेरा पासपोर्ट है, पासपोर्ट रेडी है,
अच्छा, पासपोर्ट रेडी है पंडित जी का। देखिए, मैं दर्शकों को कहूंगा कि देखिए पंडित जी का भारत सरकार से बना पासपोर्ट है। ये बता रहे हैं कि मेरा पासपोर्ट जो है वो रेडी है और कोई भी कंट्री अगर ये चाहती है कि मैं फ़लस्तीन का समर्थन करने वहाँ जाऊँ, वो लोग अगर मुझे कहते हैं कि मैं वहाँ पर शांति की बात करने जाऊँ तो मैं उसके लिए रेडी हूँ।
रेडी हूँ, पासपोर्ट रेडी है, मैं निकल जाऊंगा।
पासपोर्ट रेडी है, पंडित जी निकल जाएंगे।
अगर इस्लामिक कंट्री मुझे जाना पड़े, कोई मुझे जाने भेजे, भाई मुझे भेज भर दो, खाना पीना सब ऊपर वाले के हाथ में है, मैं पाँच दस दिन भूखा ही रह लूँगा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर मैं सभी सिखों के दर पे जाके बात जरूर करूंगा।
हम्म।
क्या अभी भी उम्मत के लिए एक नहीं होना, मैं सारी कंट्री घूमने को तैयार हूँ। जिन जिन कंट्रियों में मुझे जाना पड़ेगा मैं वहाँ तक जाऊँगा, पर मेरे पास कुछ है नहीं। चाहे भारत सरकार मेरी जांच करा ले और चाहे कोई व्यक्ति मेरी जांच करे, मेरे पास कुछ नहीं है, पर मेरे पास हिम्मत है, जज्बा है, क्योंकि हमने कुरान पढ़ी है, और इसीलिए आज तक मैंने Islam का इस
हम्म। मतलब अपने मन, हाँ, अपने मन से तैयार है। जी। हम्म। बच्चों के प्रति मतलब दर्द है दिल के अंदर।
और इसीलिए आज तक मुझे मैंने नफरत नहीं की। मैंने गीता, कुरान, बाइबल का पाठ किया है, मैंने एक सौ आठ नौ उपनिषद पढ़े हैं, मैंने अट्ठारह पुराणों का नॉलेज है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मुझे दर्द होता है क्योंकि मैं एक सच में पहले मैं जब पैदा हुआ तो मैं एक इंसान पैदा हुआ।
जी।
मैं आपको बताता हूँ, आज एक बात बताता हूँ
हम्म।
कि कहीं ना कहीं अगर आज देखा जाए तो जो नबी का पैगाम था ना कि पड़ोसी भूखा रहे तो आप खाना नहीं खा सकते, वो आज झूठा होता नजर आ रहा है।
हम्म। जी जी बिल्कुल। हम्म।
शायद उस उस लाइन, उस हदीस को लोग भूल गए। कहीं ना कहीं जब
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी। देखिए लगातार जो है वो विरोध कर रहे हैं, अपना पासपोर्ट लेकर खड़े हैं, इन्होंने हाथ में भी कुरान लेकर हवाला दिया और ये कहा कि इस्लामिक कंट्री को हवाला है।
मैं मैं नबी के बारे में दो चार लाइनें बोल दूं क्योंकि वो नबी की उम्मतें हैं, उनके लास्ट पैगंबर हैं।
हाँ जी जी बोलिए। हम्म।
शायद आज नबी की तरह कोई नहीं है जो बूढ़ी औरत का कूड़ा कूड़ा फेंक देने के बाद भी मुलाकात करने जाए।
उनसे मुलाकात के लिए गए।
शायद आज कोई ऐसा भी नहीं है जो बूढ़ी दादी उनको गाली देते हुए लेके गई हैं, वो सामान उठा के गए, अब बाद में पूछे तेरा नाम क्या है, तो उन्होंने कहा मैं ही हूँ जिनको अभी तक गाली आप देती हुई आई है। शायद इतना पेशेंस भी अब किसी के पास नहीं रहा।
हम्म।
शायद नबी की उम्मदें जो है नबी की हदीसों से दूर हो गई। शायद आज आज दुख हुआ, आज दुख हुआ, आज दुख हुआ, सच में बहुत बहुत दुख हुआ।
उनके कामों से, उनके हदीसों से।
कितने बच्चे हमने देखे मासूम ऐसे गोदों में लिए हुए, एक भी इस्लामिक कंट्री का दिल ना पसीजा। दुख हुआ, बहुत दुख हुआ। हमें मालूम है बहुत शर्म आई, बहुत शर्म आई। और सच बताए, अगर आज कहेंगे आप इस्लामिक कंट्रियों के ऊपर तो मेरा थूकने का मन कर रहा है।
हम्म। अच्छा,
मैं इस्लामिक कंट्री को थूकता हूँ। जब आप अपनों के सगे नहीं हो तो मैं कभी आपको नहीं मानूंगा, कभी नहीं मानूंगा।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया पंडित बाल योगी जी।
मैं एक गैर हिंदू, मैं गैर एक हिंदू होकर अपने मुसलमान, india के मुसलमानों के लिए, india के लोगों के लिए, india के हिंदू, दलित, आदिवासी, पिछड़ा की मैं आवाज़ उठाता हूँ।
हम्म। हम्म।
मुसलमान भी अगर गलत होता तो उसको भी कहता हूँ, सही होता तो उसके लिए लड़ जाता हूँ।
जी।
लेकिन आज थूकता हूँ मैं इस्लामिक कंट्रियों पे। ये अरे ख़त्म करो, इनकी ताकत नहीं, ये डर गए।
हम्म।
मैं कह रहा हूँ जितने पैसे वाली कंट्रियाँ हैं ना, उनका सब कुछ, उनका सब कुछ एक तरफ और filistin की एक मासूम बच्चे शहीद की ज़िंदगी एक तरफ।
हम्म।
कुछ नहीं है इनके पास, कुछ नहीं है।
कुछ नहीं है इनके पास। देखिए पंडित जी के अंदर बहुत दर्द छुपा है। पंडित जी ने जो है लगातार एक लंबे वक्त से, अगर हम बात करें कि जब से ये युद्ध शुरू हुआ है, जब से लगातार पंडित जी जो है वो आवाज़ उठा रहे हैं। इन्होंने लगातार भारत सरकार से अपील करी थी और उन्होंने कहा था कि मैं फ़लस्तीन जाने के लिए तैयार हूँ, तो भारत सरकार ने उसके बाद जो है सामग्री भेजी, वहाँ पर राहत सामग्री भेजी। लेकिन आज भी पंडित जी की आंख में फिर दोबारा आंसू छलके और ये दर्द कहीं ना कहीं कम होने का नाम नहीं ले रहा है। पंडित जी का कहना है कि मेरा पासपोर्ट रेडी है, अगर कोई भी सरकार यानी कि दूसरे किसी भी कंट्री के हुकूमत अगर ये चाहती है मैं उनसे आके मिलूं और फ़लस्तीन के लिए हम सब मिलकर कुछ कर सकते हैं, तो मैं आगे बढ़कर करने के लिए तैयार हूं। मेरे पास अपना कुछ नहीं है, लेकिन मैं अपने अपने जात से, अपने जिस्म से, अपने पासपोर्ट वगैरह को सब कुछ लेकर रेडी हूं। क्या कुछ अपडेट रहेगी फ़लस्तीन और गाज़ा इसराइल को लेकर, इस तमाम अपडेट्स को लिए जुड़े रहिए और देखते रहिए पीआरबी।